इन टुडेज वीडियो आप देखेंगे स्लैंटिंग लाइन चोटी सी बनाना है और उसको लेफ्ट हैंड पे टर्न करके नीचे लाना है और लेफ्ट हैंड से उपर स्लैंट बनाना है फिर से देखेंगे एक छोटी सी स्लैंटिंग लाइन जिससे हमने कर्फ दिया लाइन पे टच करके उसको हमने चोटा आ का उल्टा जो चोटा आ बनता है उसका आ कार दिया और उपर लेजाके हमने एक स्लैंट छोड दिया इसे हम कहते हैं small z पिर से देखेंगे आपको काउंटिंग जब आप लिखते हैं तो 3 का शेप आसानी से बनाना आता है ये कुछ 3 के शेप के समान है लेकिन इसमें आपको नीचे वाला जो टर्न है वो जरा बड़ा बनाना है फिर से देखेंगे मैं आपको लाइन पर बना के बताती हूँ यह आपने फर्स्ट वाला सेमी सर्कल और यह सेकेंड वाला थोड़ा बड़ा बना के उपर स्लैंटिंग लाइन लाके छोड़ना है फिर से बनाएंगे आपको अच्छी तरह अभ्यास करना है स्मॉल जड लिखने का आपका होमवर्ग है इसका अभ्यास टू पेजिस में करेंगे टू पेजिस प्राक्टिस करने के बाद आपका जो नेक्स टेप होगा वो है तीन जड की आकरतियों को एक साथ मिला कर लिखना हम देखते हैं कि किस प्रकार हम शुरुआत करेंगे ये आपका फर्स्ट जड इसी को उपर लेके जाना है और ये दूसरा जड और ये तीसरा जड तीनों जड पेपर पे एक बार पैन डखने के बाद बनाना है और पैन को बीच में नहीं उठाना है इस यूर स्मॉल जड प्रैक्टिस नाइसली जब आप अभ्यास कर रहे हो उस समय पैन को थाम कर लिखना है बार बार इस चीज़ पे ध्यान देना है लाइन खीच के चेक करना है कि तीनों आकरतियां एक बराबर हैं या नहीं तीनों आकरतियों में जो क्रॉस हो रहा है जो स्लेंटिंग लाइन जेड को बना कर क्रॉस हो रही है वो एक साइज में है या नहीं इसको लाइन खीच के हम चेक करते रहेंगे यदि ऐसा नहीं होता तो आपको अभ्यास की और अवश्यक्ता है और प्रैक्टिस करेंगे आपका होमवक है जेड की आकरती तीन बार जो मिला कर लिखना है उसको आप दो पेजिस अच्छी तरह लिखने का अभ्यास करेंगे